हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, आज हम उत्तर प्रदेश डीएलएड जी यहाँ पीटीसी दो हज़ार उन्नीस के संबंध में बड़ी खबर लेकर के हाजिर हो चुके हैं कि आपका एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगा और क्वालिफिकेशन फ़ीस सब के बारे में हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंतर्गत देंगे। लेकिन उससे पहले चाहेंगे चैनल पर जो हमारे मित्रगण पहली बार आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बगल में लगे बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली हर छोटी बड़ी सूचना जो कि यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस के संबंध में हो, आप तक सबसे तेज Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम माध्यम से जरूर पहुँच पाए। तो मित्रों, हम बिना समय के नुकसान के हुए लेते हैं पूरी जानकारी यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस के संबंध में। जैसा कि लगातार आप लोगों का जो है कमेंट भी आ रहा था कि डीएलएड के बारे में आप पूरी जानकारी दिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं बीएड की प्रक्रियाएं लगभग आपका रिजल्ट आना आने वाला है एंट्रेंस का। तो अब डीएलएड के बारे में भी जो लोग करना चाहते हैं तो उसके संबंध में आपके लिए एक उत्सुकता थी, तो उस उत्सुकता को पूरी पूरी जो हमने समझा और इस चैनल के माध्यम से Rahul WiFi चैनल के माध्यम से पूरी खबर ले लेकर के आपके समझ में हाजिर हो चुका हूँ। तो मित्रों, आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए और पूरा का पूरा जो है इस वीडियो को देखिए, आपको सब कुछ जानकारी दी जाएगी यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस के संबंध में। तो बिना समय का नुकसान किए सीधे बढ़ते हैं, लेते हैं पूरी खबर विस्तार से। तो पूरी खबर देख सकते हैं, यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस, उत्तर प्रदेश डीएलएड दो हज़ार उन्नीस के संबंध में पूरी खबर। जल्द शुरू होंगी आवेदन प्रक्रिया, सारी जानकारी यहाँ से प्राप्त करें। पूरी खबर लेते हैं विस्तार से, यहाँ से देख सकते हैं। यूपी पीटीसी दो हज़ार उन्नीस की प्रवेश प्रक्रिया जल्द आयोजित की जाएगी। अब डीएलएड उत्तर प्रदेश के लिए उम्मीदवारों का ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा। आज हम उत्तर प्रदेश डीएलएड दो हज़ार उन्नीस की पूरी चर्चा इस विषय में करेंगे। आपको सबसे पहले आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश डीएलएड दो हज़ार उन्नीस को उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा बोर्ड आयोजित करता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हर साल लगभग लाखों उम्मीदवार उत्तर प्रदेश डीएलएड दो हज़ार उन्नीस के लिए आवेदन करते हैं। यूपी बीटीसी प्रवेश प्रक्रिया दो हज़ार उन्नीस के दौरान उम्मीदवार की कोई परीक्षा नहीं होगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं, बारहवीं आपके कक्षा के अंक के आधार पर यूपी बीटीसी मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है, जैसा जानते जारी की जाती है। आज हम इस आर्टिकल में यूपी बीटीसी दो हज़ार उन्नीस प्रवेश से जुड़ी सारी जानकारी आपको देंगे। तो आइए नीचे डीएलएड की योग्यता पर नजर डालते हैं, देखते हैं पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए यहाँ से आप आर्टिकल पूरी पढ़े, देखते हैं खबर, देखते हैं आप ये चीज़ें देखते हैं। यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस, जैसा कि आपको ऊपर पता चला गया, यूपी डीएलएड की कोई परीक्षा नहीं होगी, लेकिन बारहवीं कक्षा के अंक के आधार पर चुने हुए उम्मीदवारों के लिए मेरिट लिस्ट जरूर की जाएगी। उम्मीदवार उत्तर प्रदेश बीटीसी में प्रवेश से जुड़ी सारी जानकारी यूपी डीएलएड के अधिकारी वेबसाइट पर भी जाकर ले सकते हैं और यहाँ भी देख सकते हैं डीएलएड के नीचे दिए महत्वपूर्ण तिथियों का विशेष ध्यान। अब ये देख सकते हैं जो महत्वपूर्ण डेटें हैं ये कब से आपकी शुरुआत हो सकती है, यहाँ से देख सकते हैं। ऑनलाइन जो आपका पंजीकरण रजिस्ट्रेशन शुरू होने का जो समय है मित्रों, वो मई दो हज़ार उन्नीस के दूसरे हफ्ते में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं दूसरा हफ्ता आपका शुरू हो चुका है, तो मोस्टली ये चांसेस हैं कि आपका जो है इसी वीक में जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा मित्रों। और अंतिम तिथि की बात कर ले, लास्ट डेट की बात कर लें तो मई दो हज़ार उन्नीस के आखिरी हफ्ते तक, यानी पंद्रह से बीस दिन का टाइम आपको मिलेगा।
पूरी पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन करने के लिए। शुल्क जमा करने की बात कर ले तो पहला हफ्ता होगा जून का लास्ट डेट, है ना। ऑनलाइन आवेदन के प्रिंट आउट आपको लेने की अंतिम तिथि आपके समक्ष होगी दो हज़ार उन्नीस के भी फर्स्ट वीक तक, है ना। और काउंसलिंग की बात कर लें तो देख सकते हैं प्रथम चरण चौदह जून से लेकर के अट्ठाईस जून दो हज़ार उन्नीस तक और दूसरा जो आपका चरण शुरू होगा बारह जुलाई से लेकर के छब्बीस जुलाई तक, है ना। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करी जाए तो जुलाई दो हज़ार उन्नीस के आखिरी हफ्ते में आपका डॉक्यूमेंट, जी हाँ, डीबी होगा आपका। ये पूरी खबर थी। अगर हम देख सकते हैं यूपी डीएलएड की जो योग्यता मापदंड के संबंध में क्या योग्यता मापदंड है तो यहाँ से पूरी खबर लेते हैं। आप ये देख सकते हैं शैक्षणिक योग्यता आपके पास होनी चाहिए कि किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपको 50 परसेंट अंकों के साथ स्नातक की डिग्री होनी चाहिए और वो भी सीएससी उम्मीदवारों के लिए पाँच परसेंट छूट है, है ना। ये पूरी खबर थी इसके संबंध में। और आयु की बात कर लें तो देख सकते हैं अठारह से पैंतीस साल के बीच में आपकी होनी चाहिए। आगे खबर इधर से देख सकते हैं हम लोग। यूपी डीएलएड आवेदन पत्र दो हज़ार उन्नीस, यूपी डीएलएड दो हज़ार उन्नीस की आवेदन प्रक्रिया मई दो हज़ार उन्नीस में शुरू की जाएगी। उम्मीदवार यूपी डीएलएड की आधिकारिक साइट पर भी जाकर के ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि यूपी पीटीसी दो हज़ार उन्नीस के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और साथ ही साथ हमारे नीचे दिए गए लिंक पर भी यहाँ से भी आप क्लिक करके पूरी जानकारी अगर ले भी सकते हैं। तो आपको साइट बता दी जाती है, देख सकते हैं U P D L Ed dot G O V dot in पर वहाँ जाकर के इसके संबंध में अधिक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये पूरी खबर थी आपको ऑनलाइन आवेदन के संबंध में। अगर हम फीस की बात कर लें मित्रों तो फीस आपकी कितने लगेंगी ये भी आपके दिमाग में चल रहा होगा। यहाँ से पूरी खबर दे सकते हैं। प्रवेश शुल्क इस प्रकार है। जो उम्मीदवार U P B T C दो हज़ार उन्नीस सरकारी कॉलेज या डी आई ई टी में भर्ती होना चाहते हैं उनके लिए लगभग दस हज़ार चार सौ पचास सीटें हैं। देख सकते हैं सरकारी कॉलेज में दस हज़ार चार सौ पचास सीटें हैं। उम्मीदवारों के लिए निजी कॉलेज में चालीस हज़ार सीटें हैं। दस हज़ार चार सौ पचास सरकारी में है और निजी कॉलेज में आपके लिए चालीस हज़ार सीटें हैं। तो आगे से देख सकते हैं सरकारी कॉलेज के लिए उम्मीदवार को लगभग इकतालीस सौ से आठ हज़ार के बीच में फीस देनी होगी। ये बड़ी खबर यहाँ से देख सकते हैं। उम्मीदवारों को निजी कॉलेज के लिए लगभग इकतालीस हज़ार रुपया फीस देनी होगी। तो निजी कॉलेज में आपको इकतालीस हज़ार फीस देनी होगी। अगर हम सरकारी कॉलेज की बात करें तो इकतालीस सौ से लेकर के आठ हज़ार के बीच में आपको फीस देनी होगी। चयन प्रक्रिया की बात कर लिया जाए तो आपको तीन चयन प्रक्रिया से गुजरने होंगे। देख सकते हैं आप तीन चरण से आवेदन पत्र आपका होगा, उसके बाद आपको मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, पुनः आपका जो है काउंसलिंग जो है आपका उसके बाद पुनः आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो ये तीन प्रक्रियाओं से होकर आपको गुजरना होगा मित्रों। तो ये पूरी खबर थी आपको डी एल एड दो हज़ार उन्नीस के संबंध में।
जैसे ही एप्लीकेशन स्टार्ट होता है तुरंत आपको इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से ज़रूर सूचित किया जाएगा। तो ये चांस चांसेस ज़्यादा है कि इस हफ्ता, इस सप्ताह के जो है लास्ट सप्ताह जो इस जो वीक आपका चल रहा है मई, इसी वीक में आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। जैसे शुरू होता है पूरी जानकारी लेकर के आपके समक्ष पुनः हम हाजिर हो जाएंगे। तो ये पूरी खबर थी। अगर खबर अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिए। धन्यवाद, नमस्कार।